हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लिटरेरी टर्म करेंगे। ए अल्फ़ाबेट का ये आखिरी वीडियो है, सातवां। इसके बाद में जो लिटरेरी टर्म करेंगे वो बी अल्फ़ाबेट के होंगे। शुरुआत के दो एमसीक्यू फॉर्मेट में, बात के मैं आपको डायरेक्टली समझाऊँगा। केवल दस होंगे। Which of the following best describes an archetype in literary archetype जो है तो वो किसको बतलाता है? कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हमेशा दिक्कत करते हैं। जब मैंने स्टडी करना शुरू करा था इंग्लिश लिटरेचर को, बीएससी स्ट्रीम से था मैं, मुझे ये जो शब्द थे बहुत ज़्यादा दिक्कत करते थे। उस समय नेट भी यूज़ नहीं होता था ज़्यादा। इसका सही आंसर क्या होगा देख के बताइए। इसका सही आंसर है सी, अ रिकरिंग करेक्टर। बार बार आने वाले करेक्टर या सिचुएशन जो हमें लिटरेचर में हमेशा मिलेंगे, ये बार बार मिलेंगे आपको लिटरेचर में। पहले देखते हैं archetype का मतलब क्या होता है। आदि रूप और एक प्राइमोर्डियल, ये बता रहा हूँ, इससे आपको थोड़ा आसानी होगी समझने में। प्रारंभिक इमेज, प्रारंभिक इमेज या करेक्टर। archetype, archetype का मतलब आदि रूप। मीन्स जैसे कार आज है तो हम देखते हैं, शुरुआत की जो पहली कार थी जिसने पहला डिज़ाइन बनाया था, archetype हो गई। अब जो बाद की कार बनी है वो उसको भले उसको कॉपी नहीं करी, टेक्नोलॉजी बहुत बदल गई है, लेकिन उसी से ही तो आगे बढ़ी है। तो जो शुरुआती है archetype कहलाई और ये हमें आज भी हमें देखने को मिलती है। तो ये जो शुरुआती चीज़ होती हैं ये लिटरेचर में भी हमें मिलती हैं। जब पहले किसी ने कहानी लिखी तो उस कहानी में क्या होगा, एक बुरा व्यक्ति होगा, एक अच्छा व्यक्ति होगा, एक ऐसा व्यक्ति होगा जो इधर उधर करता होगा। आज भी हम कोई कहानी लिखेंगे तो भी कहानी बदल चुकी है, करेक्टर उसी तरीके के हैं। ये जो शुरुआती जो कहानियाँ थी तो हमारे अभी भी प्रभावित करते हैं, हमारे जो अनकॉन्शियस माइंड आज भी चलती हैं। तो हम क्या कहेंगे, archetype. ये क्या होती है, प्राइमोर्डियल इमेज होती है। हम प्राइमोर्डियल इमेज कह सकते हैं, प्रारंभिक इमेज। तो शुरुआती इमेज थी और हमने नहीं पढ़ा, हमने पुराने वर्क को नहीं पढ़ा, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे जो जीन्स है उसमें पास होती रहती हैं। करेक्टर है, ये करेक्टर पहले आज से हज़ारों साल पहले कहानियाँ लिखी गई थी, उसमें भी थे बुरे करेक्टर, आज भी हम बुरे करेक्टर लिखते हैं। ये ऐसी परिस्थितियाँ भी हो सकती हैं तो आज भी हम कोई चीज़ कहानी लिखने बैठे उसमें होगा। जैसे मान लो पहले कोई आज से हज़ार दो साल हज़ार साल पहले किसी ने कहानी लिखी, उसमें एक कुछ दोस्त जो है वो एक आदमी को धोखा दे देते हैं अपने दोस्त को। तो आप मान लो कोई कहानी लिख सकता है, आज आप कहानी उसी तरीके की कहानी बदली हुई, उसी तरीके की चीज़ लिख, ये जो सिचुएशन होती है आज भी हमें मिलेगी। ये जो चीज़ है archetype, ये शब्द जो था तो एक साइकोलॉजिस्ट है कार्ल जंग, साइकोलॉजिस्ट है, इन्होंने एक वर्ड यूज़ करा था कलेक्टिव अनकॉन्शियसनेस, वहाँ से लिया था। कलेक्टिव अनकॉन्शियस का मतलब क्या हो गया कि कलेक्टिव, सारे लोग जो होते हैं कलेक्टिव है, ये अनकॉन्शियस माइंड में ये चीज़ें आज भी बसी हुई हैं, ये जीन्स में आ गई हैं। वहाँ से जो लिटरेरी क्रिटिक्स थे उन्होंने इस शब्द को लिया archetype को। जो कार्ल जंग थे उन्होंने क्या कहा था कि जो ह्यूमन एक्सपीरियंस होते हैं ये हमारे जेनेटिकली, हमारे जो जीन्स हैं उसमें जेनेटिकली आ गए हैं और ये पास होते रहते हैं जनरेशन में। तो जो कहानियाँ हैं जो आज से हज़ारों साल पहले लिखी गई, ये हमारे जीन्स में बस चुकी हैं और आज हम कोई लिखने बैठेंगे तो भले ही ना पढ़ी हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो हमारे दिमाग में आ चुकी हैं और हम उसके प्रभाव से बच नहीं पाते।
कई सारे आर्किटाइप्स जो हैं वो literature में, मिथोलॉजी में मिलेंगे, सेम होंगे, स्टोरी टेलिंग में मिलेंगे। और ये जो आर्किटाइप्स हैं ये ऐसा नहीं है, मान लो मैं आज हूँ, मैं इंडिया में बैठा हूँ, एक अमेरिका में बैठा है, वो कहानी लिख रहा है, लेकिन चीज़ वही होगी, बुरा अच्छा करेक्टर होगा। तो कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें ये शुरुआती हैं जो हमारे जीन्स में पास होती रहती है। या archetype की अगर बात करें एग्जाम्पल, तो हीरो, मान लो हीरो है, आप कोई हीरो कहानी लिखते हो उसमें हीरो दिखाओगे बहुत बहादुर होगा, तो आज से हज़ार साल पहले भी इसी तरीके के हीरो लिखे गए। विलन को आप जिक्र करोगे तो विलन जो होगा भले ही बदल गया होगा पुराने ज़माने से, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ सेम होता। जो करेक्टर्स होते हैं archetype मिलेंगे, लेडी है जो इधर की उधर कर रही है, एक आदमी है जो अपने दोस्त को धोखा देता है, तो पहले भी लिखी गई कहानियाँ आज भी लिखी। ये जो चीज़ें हैं ये archetype या प्राइमोर्डियल कहते हैं। 62, which of the following best describes argot? का सही आंसर देखिए, का सही आंसर है B, words and expressions used by small groups. इसको देखते हैं आर्गो को। आप किसी फैक्ट्री में गए, कोई फर्म है, इसमें एक ऐसी कर्मचारी काम कर रहे हैं, अब आपकी भाषा में बोल रहे हैं, लेकिन क्या बीच बीच में कुछ ऐसे स्लैंग, ये जार्गन यूज़ करते हैं, कुछ ऐसे अटपटे शब्द तो आपको सम, आपको समझ में नहीं आ रहे। वो उन्होंने जो शब्द यूज़ करे वो अपने काम के हिसाब से कुछ वर्ड यूज़ कर लिए, अब आपको समझ में नहीं आ रहे। तो ये जो वर्ड्स हैं जो एक छोटी कम्युनिटी यूज़ करती है, ग्रुप ऑफ पीपल यूज़ करते हैं, तो ऐसे वर्ड जो आपको समझ में ना आए, उसे हम आर्गो कहते हैं। तो ये जार्गन और स्लैंग होते हैं और ये एक छोटी कम्युनिटी यूज़ कर सक करती है। तो कुछ लोग यूज़ कर सकते हैं, किसी कंपनी के लोग भी यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर ये जो आपको आर्गो मिलेगा ये कहाँ मिलेगा? जो मार्जिनलाइज्ड ग्रुप है, ऐसे ग्रुप जो परेशान, मतलब कुछ दबे कुचले हैं, चोर उचक्के, उनमें मिलेगा, क्रिमिनल्स में मिलेगा, इसमें स्ट्रीट गैंग्स में। अब मान लो चोर है, चोर कभी ये नहीं कहेगा, मान लो बीस चोर है तो गैंग है, ये नहीं कहेगा आज हमें चोरी करनी है। तो कुछ कोड वर्ड होंगे, पासवर्ड होंगे, जिससे वो बात करेंगे भाई आज हमें ये चीज़ करनी है। वो अपने जो अड्डा होगा उसे अड्डा नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे, आज हम ऑफिस में आएंगे। तो उनके पासवर्ड हैं, कुछ कोड वर्ड में बात करेंगे, एक नए आदमी को समझ में नहीं आएंगे। तो ये जो लैंग्वेज जो यूज़ करते हैं, हमारी तरह लैंग्वेज यूज़ करी, लेकिन जो वर्ड्स यूज़ करे जो हमें समझ में नहीं आए, वो आर्गो कहलाते हैं। अगर हम बात करें, ये हर प्रोफेशन मिलेगा, म्यूजिशियंस होंगे, कुछ ऐसे शब्दों को यूज़ करेंगे जो हमें समझ में नहीं आएंगे, एक्टर्स यूज़ करते हैं, कंप्यूटर प्रोग्राम्स प्रोग्रामर्स यूज़ करते हैं। ये एक तरीके की कोडेड लैंग्वेज है, इसे समझने में एक नए आदमी को दिक्कत होती है। अच्छा, ये आर्गोट जो होती हैं ये बदलते रहते हैं। मान लीजिए आप किसी फर्म में गए, फैक्ट्री में, वहाँ पे आपने देखा कि कुछ वर्ड जो हैं वो अलग तरीके के यूज़ कर रहे हैं जो आपको समझ में नहीं आए। आपको बाद में चार पाँच दिन में समझ में आ जाएंगे भाई इसका मतलब ये, इसका अब आप कंपनी चले गए, दस साल बाद आओ आए तो जो वो आर्गो यूज़ कर रहे थे वो फिर बदल चुके होंगे, क्योंकि ये बदलते रहते हैं, टेम्परेरी यूज़ होते हैं, उसके बाद में कोई दूसरा उन्होंने यूज़ करना शुरू कर दिया, फिर टेम्परेरी टाइम के लिए किसी जगह पे हमें मिलते हैं। Aside, भाई ये एक थिएट्रिकल टेक्निक है, थिएटर में यूज़ होती है, कहीं पर नॉवल वगैरह किसी और जगह नहीं मिलेगी। इसमें जो करेक्टर होता है ये बात करता है अपने थॉट्स को डायरेक्टली एड्रेस करता है ऑडियंस से।
जो वहाँ पे बैठी हुई है, मीन्स चार पाँच करेक्टर हैं, वो परफॉर्म कर रहे हैं थिएटर पर। अब एक जो करेक्टर है उसको उसका साइड बोलना है, तो अपनी बात को ऑडियंस देख रही है उसको समझाना कि ऐसे ऐसे ये चीज़ ऑडियंस को पता लग गया, एक्स्ट्रा जानकारी पता। तो जो चार पाँच लोग साथ में थे उससे क्या वो अलग को जाएगा कोने में। अब वो कैसे बात करेगा aside में, अपनी आवाज़ की टोन बदलेगा। मैं ऐसा करूँगा कि ये उसको बताऊँगा और देखता हूँ क्या होता है, उसके घर पे लड़ाई हो जाएगी। उसने आवाज़ को टोन हो सकता है वो इस तरह से यूज़ करे। अब इससे क्या होगा, ऑडियंस को समझ में आ जाएगा कि ये जो कैरेक्टर है, कभी बात कर रहा था चार पांच लोगों के साथ में, aside बोल रहा है, मीन्स ये जो है हमें एक्स्ट्रा जानकारी दे रहा है जो हमें समझने में आसानी होगी। आगे जो प्लॉट चेंज होगा, क्लाइमैक्स आएगा, जो भी कहानी बढ़ेगी, उसमें हमें समझने में आसानी होगी। Aside जो होता है ये थिएटर में यूज़ करा जाता है। इसमें जो करेक्टर होता है ये अपने विचारों को, अपने इरादों को जो है कमेंट्री के जरिए जो होता है वो लोगों तक पहुंचाता है। इसमें आवाज़ को वो बदल देते हैं और इस तरह से एक्ट करते हैं सामने वालों को समझ में आ जाए कि ये aside है, तो वो अलग जाके कोने में बात करे। नेक्स्ट देखते हैं atonic. Atonic tonic means iambic pentameter की बात करते हैं, डायरेक्टली आपको समझाता हूँ। आयम्बिक पेंटामीटर, इसमें क्या होता है, पाँच फीट होते हैं, लाइन को पांच में डिवाइड कर लेते हैं, एक दो चार पाँच, पाँच फीट होते हैं। मीन्स अगर हम बात करें तो ये एक फुट है, सिंगुलर फुट, ये एक फुट हो गया, ये भी एक फुट हो गया, तो ऐसे पाँच फुट हो गए, एक फुट, दो, तीन फुट, चार फुट, पाँच फुट हो गए। तो इसमें क्या होता है, अनएक्सेंटेड और एक्सेंटेड सिलेबल होता है, इसमें भी अनएक्सेंटेड एक्सेंटेड सिलेबल होगा। तो ये जो अनएक्सेंटेड है इसे कहते हैं अटोनिक, और जो एक्सेंटेड है इसे कहते हैं टॉनिक। तो ये एक दूसरा ही वर्ड है, इसको कहें अटोनिक। इसमें बहुत सारे सिनोनिम होते हैं, तो इसका मतलब हो गया जो अनएक्सेंटेड सिलेबल उसे हम एटॉनिक कहते हैं, अनस्ट्रेस्ड, अनएक्सेंटेड या फिर कहेंगे अनस्ट्रेस्ड, कहें तो अनस्ट्रेस्ड, इसे ध्यान रखिएगा, अनस्ट्रेस्ड या अनएक्सेंटेड। 65 Attic. कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिनका यूज होता ही नहीं है, केवल literature में यूज करोगे आप, इसे आम बोलचाल में यूज कर सकते हो, केवल रटना ही पड़ेगा, और ये दिक्कत करते हैं अक्सर। ये वर्ड है Attic. ये जो वर्ड बना है, ये जो राइटर्स जो होते हैं एथेंस के, उन्होंने एक स्टाइल को फॉलो करा। तो स्टाइल कैसा था, क्लियर था, उसमें क्लैरिटी थी, साफ लिखा होता था, समझ में आ जाता था, डिक्शनरी पड़ती थी, सिंप्लिसिटी होती थी, एलिगेंस होता था, उसमें का एक अपना प्रभाव होता था, एलिगेंस होता था, उच्च दर्जे का होता था। तो ये जो स्टाइल जब आप लिखो, आपके लिखने के तरीके में क्लैरिटी मिले, सिंप्लिसिटी मिले और एलिगेंस मिले, आपके स्टाइल को लिखने को क्या कहा जाएगा, Attic स्टाइल। तो ये एक ऐसा स्टाइल है इसमें आपके लिखने में क्लैरिटी हो, सिंप्लिसिटी हो, एलिगेंस हो, तो वो Attic स्टाइल होता है। लिखने के कई तरीके होते हैं, जैसे मान लो आप बहुत ज़्यादा जो होता है अलंकारों का यूज़ करो तो फ्लोरिड स्टाइल हो गया, फ्लावर का बहुत ज़्यादा यूज़ फ्लोरिड, एक तरीका लिखने का स्टाइल है, इसमें पढ़ने में दिक्कत नहीं होती। Attic स्टाइल केवल literature में यूज़ होता है, इसके अलावा कहीं नहीं। Aubade.
भाई Aubade का क्या मतलब है? मान लीजिए एक ऐसा सॉन्ग या ऐसी पोम जो मॉर्निंग के बारे में हो, उसमें मॉर्निंग का ज़िक्र हो, सुबह का ज़िक्र हो, तो वो Aubade कहलाती है। अब ये जो सॉन्ग जो होते हैं या पोम होती है, खास सिचुएशन में होगी। मान लीजिए दो लवर्स हैं, वो आपस में मिल रहे हैं रात में। अब जब वो रात में मिल रहे हैं, वो जो पोम गा रहे हैं या जो गाना गा रहे हैं, सुबह के बारे में होगी। क्या चाहेंगे कि रात ख़त्म ना हो और ये चाहेंगे कि सुबह ये आए ना, तो किसी भी तरीके का हो सकता है। Aubade जो होती है ये पोएट्री एक जॉनरा है, म्यूज़िक या पोएट्री में, जो मॉर्निंग के बारे में होती है, डॉन के बारे में होती है। ये जो Aubade जो सॉन्ग होते हैं, इनमें इमोशंस होते हैं। कैसे इमोशन होंगे? लव, लव की बात होगी भाई, सुबह की बात हो रही है, एक ऐसी पोम सुबह का जिक्र हो तो लव, लॉन्गिंग, इच्छा भी हो सकती है, सेपरेशन भी हो सकता है, भाई सुबह होगी, सूरज निकलेगा और हमें अलग जाना पड़ेगा, कहीं हमें कोई देख ना ले। पैसेज ऑफ टाइम, जो टाइम बीतता है उसका जिक्र हो सकता है। सुबह आई, टाइम बीत गया, अगला दिन लग गया। इसका Aubade का अगर हम एग्जाम्पल लें तो जॉन डन की the sun rising, इसके अलावा फिलिप लार्किन की है Aubade, इसी के नाम से थी। Aubade जो होती है एक ऐसी पॉम या सॉन्ग होती है जिसमें सुबह का जिक्र हो। 67 ऑगस्टन, पहले देखते हैं ये ऑगस्टन जो है ये नाम पड़ा है किंग ऑगस्टस के नाम पर, रोमन एम्परर। जीसस क्राइस्ट के जन्म से पहले रोम में एक राजा थे, 27 बीसी में एक राजा थे जो रोम में राज करा करते थे। अब उस समय क्या था, उनका दरबार बहुत ज़्यादा रोम तरक्की कर रहा था। उस समय उनके दरबार में जो राइटर्स थे, लेखक थे, कलाकार थे, उन्होंने जो स्टाइल अपनाया लिखने का, काम करने का, वो स्टाइल जो है वो एक तरीके का ऑगस्टन स्टाइल बन गया। अब क्या है, मान लो कि मैं आज लिख रहा हूँ, अब मैं लिखने में जो मैंने स्टाइल अपनाया वो स्टाइल कैसा है, उसमें जो रीज़न का जिक्र मिलता है, मैं रीज़न का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, ऑर्डर पे ध्यान दे रहा हूँ, हर चीज़ क्रम में होनी चाहिए, इधर उधर ना हो, हर चीज़ ऑर्डर में है। अच्छा, एक्स्ट्रावेगेंस बिल्कुल ना हो, rejection of extravagance means rejection खत्म कर दूं मैं एक्स्ट्रावेगेंस, फालतू की कोई चीज़ ना हो, कोई ऐसे शब्द यूज़ ना करूं जो बेकार के हों, बड़े लंबे चौड़े शब्द ना हो। मोरल वैल्यूज़, मैं अपने वर्क में नैतिकता की बात करूं तो मैं क्या कहूँगा कि मेरा स्टाइल जो है लिखने का वो क्या है, ऑगस्टन स्टाइल है। तो ये जो नाम पड़ा है ये एक राजा के नाम पे पड़ा है, ऑगस्टस, जो रोम में 2000 साल पहले रूल करता था। उस समय के जो राइटर्स थे उन्होंने स्टाइल अपनाया, उस स्टाइल में अगर कोई आज लिखेगा उसे ऑगस्टन स्टाइल कहेंगे। इंग्लिश लिटरेचर में जो ऑगस्टन है वो एक पीरियड के तौर पे हम मानते हैं। एक इंग्लिश लिटरेचर में एक पीरियड के नाम को ही जो है ऑगस्टन पीरियड कह दिया गया है। पहले देखते हैं रेनेसा पीरियड है 1500 से 1660 तक। इसके बाद में नियो क्लासिकल एज आई थी। इसमें मैंने कुछ वीडियो बनाए हुए हैं, लेकिन एजेस के ऊपर सारे वीडियो नहीं बनाए, अभी मैं जैसे टाइम मिलेगा बनाऊंगा। ये 1600 से लेकर 1785 तक आई थी नियो क्लासिकल एज। इसमें एक पीरियड था 1700 से लेकर 1745 तक, ऑगस्टन एज कहा गया, एज ऑफ पोप। इस समय के राइटर कौन थे?
अलेक्जेंडर पोप थे, जिन्होंने ऑगस्टन एरा, जो उस समय राजा था रोम का, उसके स्टाइल को अपनाया। जोनाथन स्विफ्ट थे, जोसेफ एडिशन, ये इस समय के बहुत फ़ेमस राइटर थे। और इन्होंने जो किंग ऑगस्टस था, उस समय राइटर थे वर्जल और होरेस, उनके स्टाइल को फॉलो करा था। तो वर्जल और होरेस अब के राइटर नहीं है, 200-300 साल पुराने, हज़ारों साल पुराने, 2000 साल पहले जब रोम का राजा ऑगस्टस था, उनके स्टाइल को समय के जो राइटर्स थे उन्होंने फॉलो करा था। तो 1700 से 1745 के टाइम को ऑगस्टन एज कहा गया, जो नाम पड़ा है किंग ऑगस्टस के नाम को। अब ये देखें कि जो इस समय के जो राइटर्स थे, अलेक्जेंडर पोप, जोनाथन स्विफ्ट, इन्होंने कैसे अपने जो लैंग्वेज थी उनको यूज़ करा था। पॉलिश लैंग्वेज का यूज़ करा था, आर्टिफिशियल लैंग्वेज पढ़ें तो हमें लगे आर्टिफिशियल लैंग्वेज, और फॉर्मल स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चर जो होता था वो बिल्कुल तरीके से यूज़ करते थे। सटायरिकल और मोरलिस्टिक, तो मोरलिटी की बात होती थी, नैतिकता की, और सटायर होता था तो क्रिटिसाइज करते थे अगर ये गलत दिखते। ये जो टाइम पीरियड है इसे ऑगस्टन एज कहा जाता है। 68 भाई पिछले कुछ समय से हम देख रहे हैं कि कई बार पूछा जा रहा है कि ये बायोग्राफी या ऑटोबायोग्राफी किसने लिखी है, हमें कुछ एक्स्ट्रा करनी पड़ती है। ऑटोबायोग्राफी सबको पता है, बायोग्राफी जो दूसरा व्यक्ति व्यक्ति की कहानी लाइफ के ऊपर। ऑटोबायोग्राफी ऑटो से बनाए जब कोई व्यक्ति खुद अपनी कहानी लिखे, अपने एक्सपीरियंस लिखे, अचीवमेंट्स की बात करे, स्ट्रगल्स की बात करे। जब वो अपनी कहानी लिखेगा तो उस समय के जो हिस्टोरिकल इवेंट्स होंगे उसका भी जिक्र करेगा कि भाई आज मेरा जन्मदिन था और दो दिन बाद जो है ये त्यौहार आया और ये ये मैंने देखा। तो ऑटोबायोग्राफी बहुत पुराने समय से लिखी जाती रही है और ये काफ़ी जो होती है इनमें अलग अलग वैरायटी मिलेगी। जैसे लेटर्स, लेटर्स भी ऑटोबायोग्राफी का पार्ट होते हैं, डायरीज, जर्नल्स जो मैगजीन होती हैं उस पर राइटर जो होता है वो अपनी जिक्र कर सकता है, मेमोर इसमें जो होते हैं अपनी यादों को लिखा जाता है, रेमिनिसेंस कोई हो गई। ऑटोबायोग्राफी एक छोटी सी कोई कहानी भी हो सकती है, छोटी, और एक पूरी बुक भी। अगर हम बात करें ऑटोबायोग्राफी की तो ये फर्स्ट पर्सन में लिखी जाती है, इसमें आई का यूज़ करा जाता है। भाई आप लिखोगे ऑटोबायोग्राफी, मैं अपनी कहानी लिख रहा हूँ, आई से ही स्टार्ट करूँगा, ऑटोबायोग्राफी में आई का इस्तेमाल करा जाता है। ऑटोबायोग्राफी में जो राइटर होते हैं वो अपने बचपन से लेकर पूरी फैमिली बैकग्राउंड और जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं उनका जिक्र करते हैं। ऑटोबायोग्राफी काफ़ी समय से लिखी जा रही है, लेकिन अगर हम बात करें इंग्लिश लैंग्वेज की तो विलियम टेलर ने सबसे पहले ऑटोबायोग्राफी वर्ड का यूज़ करा था और उसको उन्होंने कहा था सेल्फ रिटन बायोग्राफी, ये उन्होंने कहा था। जो शुरुआती ऑटोबायोग्राफी है वो चाइनीज राइटर ने यूज़ करी थी सेकेंड सेंचुरी बीसी में चाइनीज राइटर ने यूज़। हमें नाम ध्यान नहीं रखना है, ये आप जरूर ध्यान रखिए। सेंट ऑगस्टस, सेंट ऑगस्टाइन जो थे, सेंट थे क्रिश्चियनिटी के, उन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी कन्फेशंस ये उन्होंने लिखी थी लगभग 400 एडी में, जीसस क्राइस्ट के 400 साल बाद, जन्मदिन के 400 साल बाद उन्होंने लिखी थी और ये उन्होंने अपनी कहानी लिखी थी। लेकिन बैकग्राउंड में क्रिश्चियनिटी का जिक्र था कि क्रिश्चियनिटी ने मुझे कितना प्रभावित करा, मैंने आज ये करा। क्रिश्चियनिटी का ज़्यादा जिक्र मिलेगा इसमें कहानी के साथ साथ। सेंट ऑगस्टाइन ने कन्फेशंस लिखी। इसके अलावा The book of Margery Kempe, ये 1438 में एक इंग्लिश क्रिश्चियन मिस्टिक थे, उन्होंने ये ऑटोबायोग्राफी लिखी थी। कन्फेशंस को ज़रूर ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंट ऑगस्टाइन बाद में भी लिखी हमसे। जॉन बनियन, इन्होंने फ़ेमस राइटर, उन्होंने लिखी थी grace abounding to the chief of sinners 1666, बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने अपनी कहानी लिखी थी। जेरेना ली, इन्होंने लिखी थी autobiography the life and religious experience of Jarena Lee 1836। ये पहली अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन है, इस वजह से इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी, बहुत इंपॉर्टेंट है। जीन जैक्स रूसो इंपॉर्टेंट है, ये फ्रेंच राइटर थे, लेकिन इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है, इन्होंने का, इसकी ऑटोबायोग्राफी ने काफ़ी लोगों को प्रभावित करा था। जीन जैक्स रूसो के विचार थे, विचारों ने फ्रेंच रेवोल्यूशन था उसको प्रभावित करा था। उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी कन्फेशंस जो पब्लिश हुई थी सेवनटीन एटी, इसको ध्यान रखिएगा, जीन जैक्स रूसो की ऑटोबायोग्राफी। कुछ इंपॉर्टेंट ऑटोबायोग्राफी है। ग्राहम ग्रीन, इनको नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है, बहुत ही फेमस राइटर हैं, नेट में इनकी को भी पढ़ा जाता है। इन्होंने ऑटोबायोग्राफी को कहा था ये एक तरीके की लाइफ है, ये इन्होंने कहा था ऑटोबायोग्राफी को, एक डेफिनेशन दी थी अ सॉर्ट ऑफ लाइफ। बाद में जब इन्होंने ऑटोबायोग्राफी लिखी अपनी खुद की कहानी, उस बुक का नाम ही इन्होंने अ सॉर्ट ऑफ लाइफ लिखा था। 1971 में लिखी थी a sort of life. A sort of life autobiography है ग्राहम ग्रीन की, और इन्होंने ऑटोबायोग्राफी को a sort of life. The diary of a young girl, भाई इसका जिक्र ना करें तो बेकार है, टेंथ क्लास में थी भी है, एन फ्रैंक की है। नैरेटिव बहुत इंपॉर्टेंट है, नेट के एग्जाम में पूछी भी गई थी। Narrative of the life of Frederick Douglass an American slave, ये एक अमेरिकन स्लेव थे जिन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी, फ्रेडरिक डगलस, इन्होंने अपने नाम से ही पब्लिश करा था, इंपॉर्टेंट है। Long walk to freedom, Nelson Mandela ने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी। साउथ अफ्रीका के जो पहले अश्वेत ब्लैक राष्ट्रपति थे, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। ये सारी ऑटोबायोग्राफी जो आपको ध्यान रखनी है। सिक्सटी नाइन एवागार्ड, कुछ ऐसे वर्ड हैं जो इंग्लिश के नहीं है, बाहरी लैंग्वेज के हैं, ये फ्रेंच वर्ड है। और जब ये फ्रेंच लैंग्वेज में इस्तेमाल कराया जाता था तो आर्मी में इस्तेमाल कराया जाता था, आर्मी में जो टुकड़ी जो आगे का पार्ट होता था इस्तेमाल कराया जाता था। लेकिन बाद में नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी में एवागार्ड का मतलब जो है ये literature के क्षेत्र में यूज़ होने लगा, literature में इसका यूज़ होने लगा। और एवागार्ड बतलाता है आर्ट, कल्चर और आइडियाज़ में जब आप एक्सपेरिमेंट करते हो, मान लो आप कोई चीज़ लिख रहे हो, कोई कहानी लिख रहे हो, या आपने कोई चित्र बनाया, पेंटिंग बनाई, तो आपने कुछ एक्सपेरिमेंट करा, कुछ अलग तरीके से पेंटिंग बनाई, मॉडर्न आर्ट है जो अलग है ट्रेडिशनल, तो वो जो स्टाइल है वो क्या कहलाएगा, एवागार्ड। भाई स्टाइल की बात आई थी तो बताया था एक Attic था, इसी तरीके से दूसरे भी बतलाए थे। तो ये एवागार्ड होता है एक ऐसा स्टाइल जब आप अपने वर्क में, कोई भी वर्क हो किसी भी क्षेत्र का, उसमें आप एक्सपेरिमेंट करो, ट्रेडिशनल तरीके से यूज़ ना करो अपने वर्क को, तो वो एवागार्ड स्टाइल कहलाएगा।
Avant garde जो आर्टिस्ट होते हैं, ये जो तरीका होता है, जो पुराना तरीका है, उससे अलग तरीके से ये वर्क करते हैं। के विचार जो होते हैं वो वो वर्क करते हैं, वो रेडिकल होते हैं और समझने में दिक्कत होती है। भाई जब आप एक्सपेरिमेंट करोगे अपने वर्क में, कोई भी चीज़ है, तो जो सामने वाला होगा उसे दिक्कत होगी समझने में। Avant garde स्टाइल को समझने में दिक्कत होती है। ये आपको literature के क्षेत्र में मिलेगा। जैसे मान लीजिए नैरेटिव, आप जो है एक्सपेरिमेंट करते हो नैरेटिव स्ट्रक्चर में, कहानी सुनाने का तरीका वो सिंपल सा एक ही होता है। अब आपने कुछ चेंज कर दिया, जो कहानी सुनाने वाला है वो कोई और है, मान लो वो विलन है, अब आपने थोड़ा चेंज कर दिया, विलन के बाद में भी एक दूसरा विलन सुनाने लगा, तो जो आप चेंज कर रहे हो, तो एक्सपेरिमेंट करा है, क्या कहलाएगा स्टाइल? Avant garde स्टाइल कहलाएगा। इसमें आप जो कन्वेंशनल तरीका, जो पारंपरिक तरीका है ट्रेडिशनल, उसको आप फॉलो नहीं करते हो। ये जो अवागार्डा स्टाइल है, ये आपको कहाँ कहाँ मिलेगा? हर जगह मिलेगा, literature में मिलेगा, म्यूजिक में मिलेगा, थिएटर मिलेगा, फिल्म में, फैशन में। तो जब कभी आप एक्सपेरिमेंट करते हो, तो जब एक्सपेरिमेंट करा जाता है, नई चीज़ों को करा जाता है, तो Avant garde कहलाता है। लास्ट है Axiom. Axiom को कहें तो ये होता है सिद्धांत। Axiom प्रिंसिपल या स्टेटमेंट, इसको माना जाए सही है विदाउट रिक्वायरिंग प्रूफ, बिना किसी प्रूफ के हम मान लें ये सही है। ये एक डिक्शनरी का वर्ड है, इसे literature के तौर पर कभी कभार यूज़ करा जाता है। आप इसको याद कर लीजिएगा शाब्दिक अर्थ। इसी के साथ में ए अल्फ़ाबेट के जो लिटरेरी टर्म्स है वो खत्म होते हैं। अगले वीडियो में गुड बाय।